नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज है हमारे भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का पुण्यतिथि। आज ही के दिन बापूजी इस दुनिया से अलविदा कह गए थे। तो आज हम लोग महात्मा गांधी जी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि देते हुए मोहम्मद रफ़ी साहब के एक ऐसे अमर गीत के बारे में बात करने वाले हैं, जिस गीत को मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के लिए अपनी आवाज़ दिया था। यूँ तो दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब ने कई ऐसे गीत हैं जो महात्मा गांधी जी के लिए गाए थे, लेकिन आज हम लोग महात्मा गांधी जी के पुण्यतिथि स्पेशल में एक ऐसे अमर गीत के बारे में बात करने वाले हैं, जिस गीत को बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के लिए अपनी आवाज़ दी। और ये गीत अगर आप सुनेंगे तो बस सुनते ही रह जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1948 का महीना था दोस्तों, और जब महात्मा गांधी का निधन हुआ तब रातों रात रामकृष्ण जी ने एक गीत लिखा और वो गीत थी सुनो सुनो ऐ दुनिया वालों बापू की अमर कहानी। और ये गीत 1948 में फिल्म बापू की अमर कहानी में दर्शाया गया और इस फिल्म का संगीत हुसन लाल भगत राम ने दिया। और क्या खूब इस गीत को राजेंद्र कृष्ण जी ने लिखा, जिसे अगर आप सुनेंगे तो बस सुनते ही रह जाएंगे। आप दोस्तों गीत के लाइन ही सुन लीजिए, सुनो सुनो ऐ दुनिया वालों बापू की ये अमर कहानी। बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुई ये गीत और आज भी 15 अगस्त 26 जनवरी में बहुत ही ज़्यादा सुना जाता है। लेकिन दोस्तों आज महात्मा गांधी जी का पुण्यतिथि है, तो आज हम लोग महात्मा गांधी जी के पुण्यतिथि स्पेशल में इस अमर गीत को सुनेंगे। तो आइए पहले हम लोग ये बहुत ही खूबसूरत गीत जो है वो सुन लेते हैं मोहम्मद रफ़ी साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़।
सुनो सुनो ऐ दुनिया वालों बापू की ये अमर कहानी।
तो यही अमर गीत है दोस्तों जिसे मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के लिए अपनी आवाज़ दिया था, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया और आज भी पसंद कर रहे हैं। यूँ तो दोस्तों ये गीत बहुत ही लंबी है क्योंकि इसमें मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के जीवनी को पूरा दर्शाया है और इस गीत को मोहम्मद रफ़ी साहब ने अलग-अलग पार्ट में भी गाया, जिसे आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया। और क्या खूब इसमें संगीत हुसन लाल भगत राम जी ने दिया। और मैं राजेंद्र कृष्ण जी का जितनी भी तारीफ़ करूं बहुत ही कम है, जिन्होंने रातों रात इस गीत को लिखा।
जय बापू की जय गांधी की, बोलो सब जन जय गांधी।
यूँ तो दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब ने और ऐसे कई गीत हैं जो महात्मा गांधी जी के लिए गाए थे, आप लोग जानते ही हैं। लेकिन एक और गीत है जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई, फिल्म का नाम है पूज्य गांधी जी। ये बहुत ही रेयर फिल्म है दोस्तों और इस फिल्म में गीत थी सुनकर पुकार बापू की, और इस गीत को भी बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के लिए अपनी आवाज़ दिया था, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया।
यूं तो इस फिल्म के साथ ही और ऐसे कई गीत हैं जो मोहम्मद रफ़ी साहब ने महात्मा गांधी जी के लिए गाए थे, जिसे लोग आज भी सुनना पसंद करते हैं। लेकिन दोस्तों आज हम लोग महात्मा गांधी जी के पुण्यतिथि स्पेशल में एक ऐसे अमर गीत के बारे में बात कर रहे हैं जिस गीत को मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाकर अमर कर दिया। सुनो सुनो ऐ दुनिया वालों Bapu की ये अमर कहानी। दोस्तों अगर आप ये गीत फुल सुनना चाहेंगे तो आप लोगों को यूट्यूब पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ये गीत जो है वो एक बार आप फुल ज़रूर सुनिएगा। बहुत ही अपनी बेहतरीन आवाज़ में मोहम्मद रफ़ी साहब ने यह गीत महात्मा गांधी जी के लिए गाया था, जिन्हें आप चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों को ये अमर गीत जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज है महात्मा गांधी जी का पुण्यतिथि, तो हम लोगों की तरफ से महात्मा गांधी जी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि, और वे जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है।
तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वाचिंग करने के लिए।